शहरों में बनी नालियों और सीवेज के ऊपर लगे लोहे के ढक्कनों की चोरी अब आम बात हो गई है। आए दिन चोर अपनी नशे और बाकी लतों को पूरा करने के लिए इन ढक्कनों को गायब कर देते हैं, जिससे परेशानी आम लोगों को ही होती है। ताज़ा मामला Kaithal से सामने आया है, जहां एक युवक सीवर के ऊपर लगे ढक्कन को रात के समय चोरी करता दिखाई दे रहा है। इस घटना के बाद दुकानदार ने सीसीटीवी कैमरा जब चेक किया तो उसने आरोपी चोर की पहचान कर ली और जब आरोपी दुकान के बाहर से गुजरा तो उसे दुकानदार ने पकड़ लिया। पहले तो उसकी पिटाई की और फिर उसके सारे कपड़े उतरवा लिए। दुकानदार ने आरोपी को ये कहकर छोड़ दिया कि सीवर का ढक्कन ला कर दे दे और अपने कपड़े वापस ले जाए।
शहर में जी बहुत से ऐसी समस्या आई हुई है, जैसे कि ना नाली के ऊपर से ढक्कन उठाना, सीवरेज के ढक्कन चुरा लेना, ये बहुत सुनने में आ रही है इस टाइम। और ये बहुत ज़्यादा गलत है, क्योंकि ना आजकल ये नशेड़ी लोग घूम रहे हैं और ये ऐसे काम करते हैं। और मेरे साथ भी ऐसी ही घटना 23 तारीख को रात को हुई है, जो मैंने अपने फुटेज में देखी कैमरों में, तो उसको पता लगा। फिर मैंने बाद में उसको पकड़ा और उसको इसलिए छोड़ा कि ना अभी आइंदा नहीं करेगा। लेकिन प्रशासन इसकी ओर ध्यान दे कि ना ऐसी घटना दोबारा ना हो जिससे नशेड़ी लाभ उठाएं या किसी का ज़्यादा नुकसान हो जाए।
पूरा मामला Kaithal के पटेल बाजार से सामने आया है, जहां पे एक CCTV footage में साफ तौर पर देख सकते हैं कि कैसे आरोपी ने सीवर पर लगे ढक्कन की चोरी कर ली और दूसरे फुटेज में दुकानदार आरोपी की पिटाई करता हुआ दिखाई दे रहा है। आरोपी ने दुकानदारों से माफी मांगी और ढक्कन वापस लाने की बात कही, जिसके बाद उसके कपड़े उतरवा कर छोड़ दिया गया। Kaithal से जोगिंदर कुंडू, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।